हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक बार आप सभी के सामने मैं हादिर हुआ हूँ लुसेंट जनर्रल इंग्लिस सिनॉनिमस आज हम सुरुवात करेंगे वर्ड डी और ई अल्फेबेट से सुरू होने वाले यह सभी वर्ड आपके प्रिवेस एक्जाम में कई बर पूछे गए हैं और आने वाले एक्जाम में भी इसकी उम्मीद बहुत अधिक है जी हाँ, आपको यह सभी वर्ड याद करने हैं और इस बुक में से कौन सी वर्ड मोस्ट इंपोर्टेंट है वो सभी वक है, मैं अब हाइलाइट करवाँगा तो चलिए, सुरू करते हैं आज का अपना यह वीडियो और इस बुक को अपने साथ लेकर बैठिए अगर आपके बास में यह बुक नहीं है तो आप A4 शेट उठा लिजिए वहाँ पर वो सभी के सभी वर्ड आपको पैंडाउन करने है अल्फबेट D देखिए एक वर्ड होता है जिसको बोलते हैं डेंजरस काफी बेसिक वर्ड है यह डेंजरस तो एक्जाम में इसका जो हिंदी में जो अर्थ होता है आप सभी को पता होगा इसका हिंदी में अर्थ होता है खतरनाक या भेहनकर तो एक्जाम में जो आपको देता है सिनोनिमस वो डेंजरस नहीं देगा वो देगा आपको क्या हजारस ह-a-z-a-r-d-o-u-s यह option देगा और आपको बोलेगा इसका सिनोनिमस क्या है तो हजारस का सिनोनिमस जो होगा वो होगा डेंजरस तो options a,b,c,d कहीं पर आपको डेंजरस मिलेगा तो आपको यह चीज याद रखने है आगे बढ़ते हैं word number हमारा 2 जो है इसका डर्थ डर्थ का मतलब होता है अकाल,कमी,अभाव डेखिए जो डर्थ word आपको दिखाए दे रहा है डर्थ में आपको death,death का मतलब मिर्त्यू दिखाए दे रही है मिर्त्यू कब होती है,जब अकाल पड़ता है बॉड़ी में किसी दिची कमी होती है तो क्या होता है तो इंसान की death होयाती है तो death से बना है आपका death कुछ इस तरह से आप इसको relate करके याद कर सकते हैं word को और इसका synonymous जो होगा वो होगा poverty, गरीबी गरीबी से क्या होता है इंसान के अंदर कमी आती है, भोजन की कमी होती है उसके अंदर और क्या होती है उसके मिठते जाती है, तो यहाँ पर क्या आएगा जो important word है death के stonimus, last के दो जो है poverty and scale city, तो यह दोनों-दो word काफी important है, आगे बढ़ते हैं word number 3 में, dedication इसका meaning आपको पक्का word number 4, delightful delightful, तो इसका हिंदी में आर्थ होता है आनंद, प्रद और इसका synonymus, आपको वसके विल एक ही आयाद करना है synonymus के विल एक ही आद करना है आपको वो है आपका present word number 5 है, democracy democracy का मतलब होता है परजात तंत्र, और synonymus इसका होगा आपका, autonomy and self-government word number 6, depreciate या depreciate इसका मतलब होता है दाम कम होना, ठीक है कहते हैं depreciate, depreciation लग गया उस चीज में, आपने math की term में यह चीज़ पढ़ी होगी, अगर आप accounts के student रहे हैं, आपके बास commerce, सीथो commerce में आपने depreciate, इतना percent वगरा accounts लग टैली करते हैं तो वहाँ पर यह word आपका सुना होगा तो यहाँ पर depreciate का मतलब होता है कम करना, decrease करना किसी को reduce कर देना, minimize कर देना या devalue तो आपको दो word जादर मिलते हैं एक दिखने के लिए, एक decrease and second is devalue word number 7 descent deteriorate word number 8 है आपका despair, despair का मतलब होता है niraas होना and collapse word number 9 destroy, destroy का मतलब होता है पूरी तरह से किसी को nushr करना demolish करना and eliminate करना and extinguish word number 10 device कहते हैं मेरी device काम नहीं कर रही है device वह वह वाला device की बात कर रहे हैं आपर इसका मतलब होता है और जार most important जो word है वह है आपका appliance आपको देगा exam में appliance देगा या फिर आपको देगा apparatus ये आगे बात करते हैं word number 11 devil dare devil सलमान खान की movie याद है आपको तो उसका मतलब किया था दुष्ट, मनुष्य, या फिर असूर synonymous का होगा आपका demon अगला word है आपका word number 13 12 skip कर रहा हूँ क्यों कि बहुत ही rare chances का पूशे आने का लेकिन आपको जो जो highlight करे गए है केवल उतना ही pen down करना है केवल उतना ही याद करना है word number 13 जो है आपका difficult difficult का मतलब क्या होता है cutting तो difficult आप आपको अगर एक्जाम में उसने दिया उसका सिनों में सबसे जो पूचेएगा वहां पे option में देगा आपको complicate and uphill and throne तो एक्जाम में maximum priority बनती है आपकी uphill की तो आपको याद अखना है uphill का मतलब क्या होता है cutting word number 14 Diplomat Diplomat का मतलब होता है इसका होगा आपका go between and negotiator word number 15 Disgraceful Disgraceful का मतलब होता है किसी का अपमान करना लज्जा जनक सिनों में इसका होगा dishonorable word number 16 Dismay Dismay का मतलब होता है हतास करना Depress Disappoint क्याता है Disappoint हूँ मैं इस बास से तो वही है आपका terrify तो एक्जाम में आपको maximum priority इन तीनों के बनती है बट उसमें भी maximum priority बनती है आपके terrify की word number 17 Divercity Divercity का मतलब होता है आपका विसमता अलग-अलग भिन्यता है Divercity अगर आप जाते हैं एक स्थान पे और दूसरी स्थेट में अगर आप जाते हैं घुमने के लिए वहां का weather और वहां के weather में अगर आपको फर्क लगता है तो यह क्या होती है Divercity तो इसका मतलब होता है difference variety and range तो range important है यहां पर आगे बात करते हैं word number 18 Drainage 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 का मतलब होता है पानी और कोड़ा कच्रे का निकास इसको बोलते हैं pipeline gutter तो gutter क्या होता है किसी एक आपका एक pipes attached होता है तो वह क्या होता है Drainage system इसको बोलते है seaways and waste word number 19 Dramatist Dramatist ठीक है तो यहां पर या फिर आप इसको simple बढ़िए D-R-A-M-A Dramatist Dramatist मतलब होता है जो ड्रामा करता है Natacard जो होता है उसको बोलते है Dramatist सिनो में इसका होगा आपका Comedian and Playwright word number 20 Drunkard Drunk से बना है Drink कौन करता है जो प्यक्कड इंसान होता है तो जो पीने वाला जो इसको बोलते है प्यक्कड Drunkard Synonym इसका होगा आपका Lush and Soak word number 21 Duration Duration का मतलब होता है दीर किस्ताई Synonym में इसका बनेगा आपका Extent and Stretch word number 22 Dwarf Dwarf का मतलब होता है Bona जिसकी height काम होती है उसका बोलते है Bona तो इसमें Synonym में सभी important है यहाँ पे हम कुछ भी Skip नहीं कर सकते कि कभी भी exam में कुछ भी Maximum priority सबके देखी गई है आप चाहे Sigel के exam दे रहे हो चाहे कोई Grade D के exam दे रहे हो वहाँ पे आपको कम से कम इतनी वकब याद करके जानी जानी है ठीक है याद रखना इस चीच को ड्वार्फ का मतलब होता है लिफ ग्रूम लिली पूटियन पिगमी एंड टॉम तो पिगमी एंड टॉम यह जलू याद कर लेना कम से कम वर्ड नमर 23 डैनमी का मतलब होता सक्तिमान सक्तिमान जो न पाता था आपने देखा था DD1 पहता था बहले सक्तिमान क्याता ग्राइब डैनेमिक परसनालिटी था वसकी बात खेतीज अलग अत्मूत क्या थी तो इसका सिनुनमर मैं अबऩगा एक्टिव energetic था वो वो उसके अंदर बहुत सारा force था और वो क्या था powerful था सक्तिमान, dynamic, dynamic सक्तिमान और ये dwarf भी आप याद दखना है ठीक है, dwarf का एक काम करें कि आपको कोई friend अगर height में कम हो आप friend छोड़िए, अगर आपकी भी height पांच फूर तीन इंच करीब है तो आप अपने हाथ में रिखिए dwarf dwarf, dwarf का मतलब क्या है, आप भी क्या है, बोने है देखे, ऐसा नहीं कि मैं आपको कोई pinch कर रहा हूँ, hurt कर रहा हूँ, आपकी height को लेकर के बस याद करने का एक तरीक है, अगर आप हाथ की हतेली पर यह word लिख लेते हैं, damn sure आपको यह काफी लंबे समय याद रहेगा अगर मौका मिलता है तो याद कर लो, क्या पता, यह इसी से मुलाकात हो जाए आपके आने वाल एक्जाम में तब याद करोगे, हाँ याद यह ड्वार्फ बड़क काम के चीज़ थी, तो ड्वार्फ बहुत काम के चीज़ है, इसको लिख लो आगे बात करते है, word number E, E का मतलब आपका first है आपका earthquake, ठीक है, earthquake बोलते है, इसको earthquake बोलते है तो इसका earth होता है आपका bookamb, इससे आप लोग पहले से अफगत होंगे, क्योंकि भुकम बगर आप भारत देश में आते रहते हैं, news बगर आप लोग पढ़ते होंगे, देखते होंगे, तो वहाँ पे आपने इस word को सुना होगा, और देखी इसका synonymous क्या होता है, synonymous का होता आगे बात करते है, economical, economical मतलब होता है आपका, अल्पवे संबंदी, मतलब कम खडचिरा संबंदी जो बाते होते हैं, उसको बलते हैं, frugal, inexpensive, thrifty and reasonable, word number 3 है आपका, efficient, efficient का मतलब होता है, कारेशम, competent and proficient, word number 4, eligible, eligible, अगर आप हैं, तो या फॉर्म बढ़ सकते हैं, ठीक है, तो य इंदी में अर्थ होता है, उप्यूक्त या फियोग्य, सिनोल में इसका होगा आपका, वर्दी, qualified and suitable, word number 5, इमैनी सीपेट, इमैनी सीपेट का मतलब होता है, मुक्त करना, डिलिवर, डिश्चार्ज, फ्री, या फिर, लिबरेट, एम्बैर्स, a, m, b, a, r, r, a, s, embarrassed, embarrassed का मतलब होता है, व्याकूल करना, ठीक है, व्याकूल करना, सिनोल में इसका होगा आपका, distress, most, most, most important word है, distress, word number 7, Emigration, Immigration बोलते हैं इसको Immigration बोलते हैं कुछ लोग तो इसका जो हुता है और्थ होता है परदेंश गमन परदेंश में जाने वाला Departure, Journey and Migration and Removal Migration, Removal इसको अपनी बुक में इसी तरह से highlight कर ना आगे बढ़ते हैं Word no.8 Imminent, Imminent का मतलब होता है आपका prominent, prominent का मतलब होता है आपका important, important का मतलब होता है आपका सबसे stressed enormous enormous का मतलब होता है बहुत बड़ा enormous का मतलब क्या होता है बहुत बड़ा, अगर आपकी height बहुत ज़्यादा है तो अपने हाथ में लिख लो enormous, you are enormous you are enormous मतलब हा क्या है बहुत बड़े हैं इसको बोलते हैं गिगांटिक, इमेंस, प्रोडिजियस, एंड वास्ट, वर्ड नमबर 10, एन्थूसियस्ट, एन्थूसियस्ट, या फिर इसको यह बोल सकते हैं आप लोग, तो इसका आर्थ होता है आपका उत्साही, डिवोटी, फ्लोव लवर, एंड सपोर्टर, वर्ड नमबर 12, 11 इंपर नहीं था, इसलिए मैंने इसको स्क्रिप कराया, वर्ड नमबर 12 पर हम आगे बढ़ते हैं, एक्जा गिरेट, इसका मतलब होता है, बढ़ाना, एन्लार्ज करना किसी चीच को, और एम्प्लिफाई, वर्ड नमबर 13, एक् एक्सिलेंस, तो एक्सिलेंस का मतलब होता है, मैत, स्रेश्टा, शिनोमिस का होगा आपका, प्योरिटी, एन्द वर्चुई, वर्ड नमबर 14, एक्सिस, हर चीज एक्सिस में काफी गरत लगती है, अगर आप दिन रात पढ़ते जा रहें, पढ़ते जा रहें, पढ़ते ज इसका है, तो ये चीज क्या है, आपका शिनोमि SMS का होगा, सिनोनिम में, इसका होगा आपका, एक्स्टा विगेंस, सर प्लस, वर्ड नमबर 15, एक्स्क्यूज, एक्स्क्यूज का मतलब होता है, किसी को शमा करना, कैते हैं एक्स्क्यूज में, थोड़ा साइड हो जाइए, यह हम उसको टो करहे है, वह पने अगर काम कर रहा है, रस्त passionate बात कर रहा है, तो उसको बोलते हैं excuse me स्क्राशन कूछ तो वहाँ पे हम लोग कहीं कहीं क्या कर रहा है, उसको को Strand कर रहे हैं ठिक है condon कर रहे हैं forgive कर रहे हैं defend कर रहे हैं मतलब शम कर मागना और नमब्र 16 Exhale एक्सेल का मतलब होत है सास निकालना जैसे हम सास अंधर लेते हैं सास जब हम भाहार निकालते हैं उसका गिया को बोलते है एक्सेल इसका लुष स्काई है का मतलब क्या होता है अगर आपका बस में experience है तो आप job कर सकते है experience नहीं है तो आप job नहीं कर पाएंगे तो मतलब क्या है इसका अनुभवी सिनोर में इसका होगा आपका competent and veteran ठीक है veteran बोल सकते है v-e-t-e-r-a-n word number 18 exterior एक होता है interior मतलब अंदर की तरफ एक होता है exterior मतलब भारी भाग और exam में केवल आपको एक ही मिलता है options वो है आपका क्या surface word number 19 extraordinary मतलब ऐसाधारण अतभुद जो अतभुद इंसान होता है वो क्यासा होगा unique होगा बहुत ज्यादा अलग से दिखने वाला सिनोनिमस इसका होगा marvellous या marvellous and fantastic बोलते हैं fantastic performance मतलब अदभुद performance word number 20 extra vagains extra vagains extra का मतलब आतियाची मतलब बहुत बहुत वे कनने वाले को बोलते हैं अतिवे extra vagains synonymous इसका होगा आपका folly word number 22 21 इसकी बोरा यहां पर 22 है आपका extremist का मतलब होता है आतंक वादी extremist का मतलब क्या होता है आतंक वादी synonymous क्या होगा इसका militant and jillot word number 23 extrovert extrovert का मतलब क्या होता है एक होता है introvert मतलब अंदर यो रहता है काफी और एक होता है extrovert मतलब बहुत ही लोगों से घुलने मिलवाले इंसान को बहुत है extrovert मतलब बहुर मुखी और इसका synonymous होगा आपका amiable most important है आपका amiable के अत्छाय तो फ्रेंड्स आज कैसी वीडियो में बसके अधलितना ही उम्मेद करता हूं चापड़ो पसंदा आया होगा अगर ये वीडियो पसंदा आया तो प्लीज इस वीडियो को like करी और आपके 2017 था उन तक इसृड़् को शेयर करना प्लीज ना भूलें क्यूंकि मै मैं जल सियाल इस भूक को खदम करवादूंगा